बच्चों चलते हैं एक्सरसाइज 2.1 और इस एक्सरसाइज में मीन्स इस चैप्टर के अंदर हम सीखने वाले फ्रैक्शन एंड डेसिमल को कैसे सोल्व किया जाता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है, इसको सोल्व करना है। यहाँ पर कुछ फ्रैक्शन गिवन है जिनके जिनको हमें प्लस भी करना है और माइनस भी करना। आप साइन देख सकते हैं जो फ्रैक्शन के बीच में साइन आए हुए हैं, माइनस और प्लस के हैं। ठीक है बच्चों, करना कैसे है, आइए करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और इस क्वेश्चन को मैं सोल्व करूँ इससे पहले मैं आपको बताता हूँ, जो बच्चे मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दे ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। ठीक है, एक्सरसाइज 2.1 का क्वेश्चन नंबर हम फर्स्ट करने वाले हैं। आइए मैं लिख लेता हूं, इसको सोल्व करेंगे हम इसे। और फर्स्ट पार्ट में क्या लिखा है बच्चों, यहाँ पर लिखा two minus three by five. ठीक है बच्चों, आइए इसको करना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ टू न्यूमेरेटर की फॉर्म में है तो इसके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो वन ले लेंगे और माइनस थ्री बाई फाइव। ठीक है बच्चों, जब कभी भी आपको फ्रैक्शन को माइनस करना हो या प्लस करना हो तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, डिनोमिनेटर इक्वल करने होंगे। तो यहाँ पर फाइव और वन का हम एलसीएम लेते हैं तो फाइव आता है। अब फाइव को वन से डिवाइड करेंगे मीन्स वन की टेबल लेंगे, फाइव पे चलेगी, उस फाइव को टू से मल्टीप्लाई करना है, फाइव टू जा टेन और माइनस, ठीक है, फाइव को फाइव से किया, वन पे गया, वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो थ्री ही आएगा। ठीक है, अब टेन में से थ्री माइनस कर दीजिए, सेवन बाई फाइव, ये आपका आंसर आ गया है। अब आप चाहे तो इसको आप एक दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, उसको भी मैं यहाँ पर बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर सेकंड मेथड में, अब यहाँ पर देखिए एक तो तरीका होता है, ये मेथड ये होता है, दूसरा क्या होता है, देखिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ टू बाई वन और यहाँ पर है थ्री बाई फाइव। ठीक है बच्चों, यहाँ पर एलसीएम लिया तो एलसीएम आएगा हमारा फाइव। तो देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या है, वन है, तो हमें फाइव बनाना तो क्या करना पड़ेगा, फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जो एलसीएम आया वही बनाना हमें डिनोमिनेटर को, तो फाइव से डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई किया तो फाइव से न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करना है। साथ ही माइनस का साइन आप लगा देंगे और यहाँ पर तो ऑलरेडी फाइव है तो इसको वन से ही कर दीजिए मल्टीप्लाई इस तरीके से। ठीक है, तो फाइव टू जा टेन और फाइव वन जा फाइव, माइनस थ्री वन जा थ्री, फाइव वन जा फाइव। अब जब डिनोमिनेटर इक्वल आ जाते हैं तो इनमें से एक डिनोमिनेटर लेना है और न्यूमरेटर को साइन के अकॉर्डिंग सोल्व करना है, क्योंकि इसमें माइनस का साइन है इसलिए माइनस कर देते हैं। तो टेन में से थ्री माइनस करेंगे सेवन बाई फाइव। ठीक है, आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। आइए सेकंड पार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर सेकंड पार्ट में है four plus seven by eight. ठीक है बच्चों, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर इस फोर के नीचे वन डिनोमिनेटर की फॉर्म में लेंगे और एट और वन का एलसीएम लेना है, एट आ जाएगा। अब एट को डिवाइड करना है वन से, ठीक है, ये जो डिनोमिनेटर होता है उससे डिवाइड करते हैं, तो वन की टेबल एट पे जाएगी, उस एट को फोर से मल्टीप्लाई कर देना, एट फोर जा थर्टी टू प्लस, अब एट को एट से किया डिवाइड, वन पे गया, वन सेवन जा सेवन। अब क्योंकि इनके बीच में प्लस का साइन है तो प्लस कर देते हैं, तो thirty two plus seven thirty nine by eight. ठीक है बच्चों, ये आपका आंसर आ गया है। और आप चाहें तो बच्चों इसको आ, मिक्स नंबर में भी आप इसको लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, जैसे मैं आपको बताता हूँ मिक्स नंबर में कैसे लिखना है, यहाँ पर मैं बताता हूँ। जो न्यूमरेटर होता है उसको डिवाइड के साइन के अंदर रखिए और यहाँ पर आपको करना है एट से डिवाइड। ठीक है, एट फोर जा थर्टी टू यहाँ पर। ठीक है, तो आप इसको चाहे तो इस टाइप से लिख सकते हैं फोर सेवन बाई एट। ठीक है, इस तरीके से भी आप इसको कर सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री कर लेते हैं, मीन्स पार्ट थ्री। तो three by five plus two by seven. अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, फाइव और सेवन का एलसीएम लेंगे। ठीक है, फाइव और सेवन का एलसीएम आता है थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करना है, सेवन पे जाएगा, सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करना, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस, अब थर्टी फाइव को सेवन से डिवाइड करना, फाइव पे जाएगा और फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, फाइव टू जा टेन, इस तरीके से twenty one plus ten thirty one by thirty five, ये आपका आंसर आ गया। आइए फोर्थ पार्ट कर लेते हैं। फोर्थ पार्ट भी बिल्कुल इजी है, nine by eleven minus four by fifteen. अब यहाँ पर बच्चों फिफ्टीन और इलेवन का हमें एलसीएम लेना है। अब आपको एलसीएम कैसे लेना है, देखो अब इलेवन की टेबल में फिफ्टीन नहीं आएगा, ना फिफ्टीन की टेबल में इलेवन आएगा, और ना ही कोई ऐसी टेबल है जिस टेबल के अंदर ये मीन्स दोनों आते हो। तो इस कंडीशन में आप दोनों को क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। आइए कर लेते हैं, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव। ठीक है बच्चों, यहाँ पर आ गया कैरी फाइव, इलेवन वन जा इलेवन और फाइव सिक्सटीन, ये आपका एलसीएम आ गया। अब देखिए बच्चों यहाँ पर इस तरीके से जब बड़े नंबर आ जाते तो आपको करना क्या, जब ऐसी कंडीशन होती है तो 15 को 9 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और 11 को 4 से, तो 15 9 जा होता है 135 और माइनस इलेवन फोर जा फोर्टी फोर। इस तरीके से भी आप इसको कर सकते हैं। या फिर देखिए 165 को 11 से डिवाइड करेंगे 15 पे जाएगा, 15 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी इतना ही आएगा। ठीक है, आइए माइनस कर लेते हैं। 5 में से 4 माइनस किया 1, यहाँ पर 13 में से 4 माइनस करेंगे 9 और यहाँ पर आ गया 165। ठीक है बच्चों, ये आपका आंसर आ गया है।
तो आइए आगे कर लेते हैं, फिफ्थ पार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर seven by ten plus two by five plus three by two, यहाँ पर ती थ्री फ्रैक्शन है, इनको प्लस करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एलसीएम ले लेते हैं, टेन फाइव टू। ठीक है, देखिए फाइव की टेबल में टेन आता है और टू की टेबल में भी टेन आता है, तो एलसीएम ले लेते हैं। यहाँ पर टू फाइव टेन, इस तरीके से आप किसी भी तरीके से लिख सकते हैं। तीनों नंबर को लिखना है, ये टू से करते हैं टू वन जा टू, फाइव यू का यूँ, टू फाइव जा टेन, और यहाँ पे फिर फाइव से करते हैं फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, फाइव टू जा टेन, तो टेन क्या आ गया, एलसीएम आ गया। अब टेन को टेन से डिवाइड करना है, वन पे जाएगा, वन को सेवन से मल्टीप्लाई कर देना, वन सेवन जा सेवन, प्लस, ये प्लस का साइन है। तो टेन को फाइव से डिवाइड करें, फाइव टू जा टू पे गया, टू को टू से मल्टीप्लाई किया, टू टू जा फोर, प्लस। अब टेन को टू से डिवाइड करना, टू फाइव जा फाइव पे चलती है टेबल, फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करना, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। आइए इनको ऐड कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, फिफ्टीन और फोर नाइनटीन, नाइनटीन और seven twenty six, twenty six by ten. ठीक है बच्चों, आप चाहें तो इसको मिक्स नंबर में भी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ पर इसको डिवाइड कर सकते हैं इस तरीके से। हमेशा डिनोमीटर से डिवाइड करना, टेन टू जा ट्वेंटी, यहाँ पर सिक्स, तो ये आ गया। देखिए यहाँ पर टू, ये होल नंबर में आएगा, ये जो नीचे रिमाइंडर है ये आएगा न्यूमेरेटर की फॉर्म में, और जिसको डिवाइड किया वो आएगा डिनोमिनेटर की फॉर्म में। तो इस तरीके से भी हम इसको लिख सकते हैं। आइए हम अगले अगला पार्ट कर लेते हैं, पार्ट नंबर सिक्स। तो यहाँ पर लिखा two, two by three plus three one by two. ठीक है, पहले हमें इसको फ्रैक्शन में चेंज करना होगा, मिक्स नंबर में गिवन है, तो थ्री को टू से मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री टू जा सिक्स, और इस सिक्स में ये टू को ऐड कर देना है, न्यूमेरेटर को ऐड कर देना है। तो सिक्स और टू कितना होता है, एट होता है, तो एट बाई थ्री और प्लस यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स, सिक्स में वन को ऐड किया सेवन बाई टू। ठीक है बच्चों, ये आ गया। अब आपको करना क्या, थ्री और टू का आपको एलसीएम लेना है, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स आएगा। क्यों हमने मल्टीप्लाई क्यों किया, क्योंकि टू की टेबल में थ्री नहीं आता और थ्री की टेबल में टू नहीं आता। जब ऐसे टू कंटिन्यू नंबर आए तो उनको मल्टीप्लाई कर दे, वही एलसीएम होता है। ठीक है, अब सिक्स को थ्री से डिवाइड करना है, थ्री की टेबल चलेगी टू पे, टू को एट से मल्टीप्लाई कर देना है, टू एट जा सिक्सटीन प्लस, अब सिक्स को टू से डिवाइड करना है, थ्री पे जाएगा, थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई करना है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। आइए इनको ऐड कर लेते हैं, सिक्स और वन सेवन, और यहाँ पर टू और वन थ्री और बाई सिक्स। ठीक है बच्चों, आप इसको अब मिक्स नंबर में लिखेंगे, थर्टी सेवन को सिक्स से डिवाइड करना, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, यहाँ पर कैरी वन आ गया। तो देखिए ये जो आंसर है ये सिक्स होल नंबर में आएगा, वन को न्यूमेरेटर बनाना है और जिसको डिवाइड किया उसको डिनोमिनेटर बनाना है, ये आपका आंसर आ गया।
आइए लास्ट पार्ट कर लेते हैं, पार्ट नंबर सेवन यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर लिखा है eight one by two minus, ये माइनस का थ्री फाइव बाई एट, ठीक है बच्चों, यहाँ पर ये मैंने लिख लिया। तो सबसे पहले करना वही है कि आपको फ्रैक्शन में चेंज करना है, तो टू एट जा सिक्सटीन, दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, टू एट जा सिक्सटीन और न्यूमेरेटर को ऐड कर दीजिए, सिक्सटीन और one seventeen by two minus यहाँ पर एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और फाइव ट्वेंटी नाइन, ठीक है बच्चों, बाई एट यहाँ पर, ठीक है। तो अब हम इसको आगे करते हैं, टू और एट का एलसीएम लेंगे तो एट आएगा, आप इधर लेके देख सकते हैं क्योंकि टू की टेबल में एट आता है, ठीक है बच्चों, जो ग्रेटर नंबर होता है वही हमारा एलसीएम होता है। तो यहाँ पर आप चाहे तो इसको इस तरीके से कर सकते हैं, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, फिर टू से वन तो नहीं आएगा, टू टू जा फोर और यहाँ पे वन और टू वन जा टू, तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, तो एट एलसीएम आ गया। अब एट को टू से डिवाइड करना है, टू की टेबल लेनी है, फोर पे जाएगा, फोर को सेवनटीन से मल्टीप्लाई करना है, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, ठीक है बच्चों, और माइनस एट को एट से करेंगे डिवाइड, वन पे जाएगा, वन को ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी नाइन वन जा ट्वेंटी नाइन। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, यहाँ पर अब माइनस करना है, अब एट में से नाइन माइनस नहीं होगा, ये तो बोरो लेंगे, एटीन, एटीन में से नाइन माइनस करेंगे, नाइन आ गया, यहाँ पे रह गया फाइव, फाइव में से टू माइनस करेंगे थ्री, और यहाँ पर आ गया एट, ठीक है बच्चों। अब थर्टी नाइन को हमें क्या करना है, डिवाइड करना है एट से, तो एट फोर जा थर्टी टू, ठीक है बच्चों, इस तरीके से, और यहाँ पर आ गया सेवन रिमाइंडर की फॉर्म में, तो आंसर बन गया फोर, ये होल नंबर में आएगा, इसको न्यूमेरेटर बना दीजिए और यहाँ पर ये डिनोमिनेटर, तो बच्चों ये आंसर आपका आ गया। तो बच्चों ये था फर्स्ट क्वेश्चन, आपको कैसे लगा मुझे कमेंट्स में जरूर लिखें और इसमें से सीख कर आप दूसरे बच्चों को जरूर सिखाएं। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।